ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी मिनी समोसे। होली आ चुकी है तो होली की तैयारी हम अभी से करना चालू कर दिए हैं। तो इसमें हम बनाएंगे मिनी समोसे जो कि महीनों ख़राब नहीं होने वाले हैं। और ये देखिए कितने क्रिस्पी और कितने टेस्टी हैं, बन करके तैयार होंगे हमारे मिनी समोसे। तो चलिए देखते हैं, इसमें एक ऐसी इंग्रेडिएंट डालेंगे जो कि गेहूं के आटे से भी क्रिस्पी टेस्टी बनकर तैयार होंगे हमारे मिनी समोसे। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं मिनी समोसे। तो देखिए एक बाउल हमने ले लिया है आटा और हाफ कटोरी हमने ले लिया है सूजी, जो कि हम इसमें ऐड कर रहे हैं। सूजी की वजह से ही हमारे समोसे क्रिस्पी एंड टेस्टी बनेंगे। तो देखिए दो से तीन पिंच ले ली हींग और ये ले लिया है हमने कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी हमारी होममेड है जो कि हमने घर पर ही बना करके रखी है। तो ये हम ऐड करेंगे और इसको हम मसलते हुए ऐड करेंगे, जिससे कि इसका जो, इसकी जो स्मेल है बहुत अच्छे से टेस्टी स्मेल आए। तो ये देखिए इस तरह से। अब इसमें हम ऐड करेंगे नमक टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा, ठीक है। ये देख सकते हैं हाफ टेबल स्पून। और अब हम इसमें और भी चीज़ें इंग्रेडिएंट ऐड करते हैं, तो आप लोग देखते रहिएगा। इसमें देखिए आप लोग अगर अजवाइन ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं, हमने नहीं ऐड किया हुआ है। तो ये देखिए इसमें अब हम तीन से चार स्पून के करीब डालेंगे ऑयल, जो कि इससे खस्ता और क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तो ये देख सकते हैं। अब इसको हम गाइस हम गुनगुने पानी से मारेंगे, मतलब इतना गर्म पानी है कि हमारा हाथ पानी को टच कर रहा है तो बर्दाश्त कर पा रहा है, तो इतना हमें गर्म पानी लेना है। क्यों? क्योंकि हमने इसमें सूजी ऐड करी है तो वो सूजी हमारे गुनगुने पानी से ही फूल कराएगी। तो देखिए जैसे हमने रोटियों के लिए आटा लगाते हैं, चपातियों के लिए हल्का सा मुलायम उसी तरह से लगाना है, क्योंकि सूजी है, सूजी हमारी अच्छे से फूल जाएगी तो ये डो हमारा सख्त हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसका इसकी बना लेंगे फिलिंग। तो देखिए हमारे पास दो तरह की नमकीन अवेलेबल थी तो हमने वही ऐड करी है। आपके पास जो भी नमकीन अवेलेबल हो आप वो ऐड कर सकते हैं। इसमें मूंगफली के दाने वगैरह ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इसको हम ग्राइंडर में डाल करके ग्राइंड कर लेंगे और इसको हम इसमें हम डाल देंगे चार से पाँच बादाम, इसको साथ में ही ग्राइंड कर लेंगे। देखिए ग्राइंड हो चुका है, बन चुका है हमारा, अच्छे से पिस चुका है। तो इसको अब हम क्या करेंगे, एक बाउल में निकाल लेंगे। ये देख सकते हैं गाइस, इसको निकाल कर रख लेंगे। और अब इसको देखिए इसमें थोड़ा सा इसको गीला करने के लिए, यानी थोड़ा सा बाइंडिंग आए इसमें, इसके लिए हमने चिली सॉस यूज़ किया है। आप चाहें तो शेजवान चटनी या फिर टोमेटो केचप भी यूज़ कर सकते हैं। आपको जो भी चटनी वो अच्छी लगे वो आप ऐड कर लीजिए। क्यों? क्योंकि इससे हमारे डो में बाइंडिंग आएगी जो कि फिल करने में आराम रहेगा समोसों को। तो देख सकते हैं, हमने चार से पाँच स्पून ऐड किया हुआ है। तो तकरीबन हमें छः स्पून के करीब चिली सॉस ऐड करना पड़ा बाइंडिंग लाने के लिए। तो ये देखिए बाइंडिंग आ चुकी है तो इसको हम इस तरह से डो बना के रख लेंगे। देखिए बॉल के तरह छोटी छोटी बॉल्स बना लेंगे। रफली बनानी है, कोई ज़रूरी नहीं है कि अच्छे से बन जाए। रफली बना लेंगे जिससे कि हम समोसे जब फिलिंग करेंगे ना, फिल करेंगे तो ये बहुत इजी हो जाएगा हमारा। तो इस तरह से हम बना करके रख लेंगे। तो देखिए डो हमारा फूल चुका है, दस मिनट हो चुके हैं, तब इसको हम फिर से मसल लेंगे और फिर इसके बनाएँगे हम समोसे। ये देखिए डो हो चुका है तो अब हम देखिए दो पार्ट में हमने इसको कट कर लिया है डो को इस तरह से बराबर बराबर भागों में। तो इसकी देखिए लंबी लंबी हम छोटी छोटी लंबा लंबा करके छोटी छोटी इसकी हम लोइयाँ काट रहे हैं क्योंकि हम छोटे मिनी समोसे बनाएँगे इसलिए। तो इनको हम देखिए जितनी लोइयाँ बनाते जाएँगे उतना हम बाहर रखेंगे, बाद बाकी हम उसी तरह से थाली में ढक करके रख देंगे जिससे कि हमारी ये लोइयाँ सूखे नहीं, क्योंकि इसमें ऑयल पड़ा हुआ है तो इसलिए सूख सकती है। तो इनको हम बेलेंगे ऑयल ओवल शेप में लंबा लंबा। तो ये देखिए बेल ली है। अब हम इसको हाफ कट करेंगे और जैसे समोसे हम भरते हैं बस उसी तरह से देखिए नीचे के साइड में हम पानी लगाते हुए इसको चिपका देंगे। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से जैसे समोसों की कीप टाइप, जैसे कीप बनाई जाती है उस तरह से कोन उसी तरह से बना लेंगे। ये देखिए अब इसमें वही फिलिंग अपनी हम भरेंगे। तो इस तरह से हम भर देंगे फिलिंग और इसके मुंह को हम बंद कर देंगे। इस तरह से पानी लगाते हुए बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरह से बंद करेंगे और ये देखिए यहाँ साइड में एक थोड़ा सा छोटी सी प्लेट दे देंगे जिसकी वजह से ये समोसे का आकार आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से बन गया samosa हमारा पूरा अच्छे से। और इसको हमें दबाना अच्छे से है, पानी ज़रूर लगाना है जिससे कि हमारा फ्राई करते समय खुले नहीं। तो इसी तरह से सारे बना कर रख लेंगे। ये देखिएगा इस दूसरा भी उसी तरह से हम भरेंगे। थोड़ी सी फिलिंग लगा भर के उसमें जितनी आ जाए और फिर साइड में ये देखिए आसपास पानी लगा देंगे जिससे कि ये अच्छे से बंद हो जाए, बिल्कुल जो है खुले नहीं। तो इस तरह से बंद करेंगे। एक छोटी सी यहाँ पर प्लेट दे देंगे जिसकी वजह से इसमें समोसे का आकार आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से हल्का सा पानी लगा करके बस बंद कर देंगे। तो इसी तरह से गाइस सारे समोसे बना करके तैयार कर लेंगे और फिर फ्राई करेंगे। तो चलिए हम बनाते भी जाएंगे और फ्राई भी करते जाएंगे। तो ये देखिए अब हमने जितने बना लिए थे उतने हम फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए डो डाल कर देख लेंगे, हमारा ऑयल हो चुका है। तो इसको हम इसमें समोसे ऐड करेंगे। ऑयल को हम 10 मिनट के लिए प्री हीट होने रख देते हैं, जिससे कि ऑयल धीमे धीमे गर्म हो, जिससे कि हमारे समोसे क्रिस्पी एकदम से कुरकुरे बनकर तैयार हो। ये देखिए, इस तरह से हम सारे समोसे ऐड करेंगे। ये देखिए हमारे फ्राई होने, देखिए हम जब तक नहीं टच करेंगे समोसों को, जब तक ये अपने आप कुक होके ऊपर ना आ जाए। तो ये देखिए हमारे ऊपर आ चुके हैं, तो हम धीरे धीरे इन समोसों को पलट देंगे इस तरह से और इनको क्रिस्पी सेक लेंगे। सबसे अच्छी बात ये है इन समोसों की गाइस कि आप 15 से 20 नहीं महीने भर तक इनको स्टोर भी करके रख सकते हैं, क्योंकि इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो ख़राब होने वाली हो। जैसे कि नमकीन और ये ऊपर का डो वो तो फ्राई हो ही गया है। तो इसी तरह से देखिए सारे फ्राई कर लेंगे, ये निकाल कर रख लेंगे और अपने दूसरे डाल देंगे। तो इसी तरह से क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। ये देखिए गाइस हमारे समोसे बन करके तैयार हैं। ये थोड़ा सा आपको रेड रेड लग रहे होंगे क्योंकि ये हमारे गेहूं के आटे से बने हुए हैं, इसलिए अगर आप मैदे से बनाते तो इतने फ्राई इतने ज़्यादा रेड नहीं लगते। तो ये देखिए कितने क्रिस्पी कितने यम्मी हैं हमारे समोसे। तो ये देख सकते हैं महीने भर ख़राब ना होने वाले, इनकी सेल्फ लाइफ बहुत ज़्यादा है। ये बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। तो इस होली ज़रूर बना करके देखिए ये मिनी समोसे। अगर हमारी आप हमारी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and share करें और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ बांटें। और एक बात बोलेंगे कि आप लोग हमें ये ज़रूर बताएं कि हम आप लोगों के लिए नेक्स्ट रेसिपी क्या लेकर आएँ। Thank you, bye bye.